कोई के साथ हमारा हिसाब किताब चुकुतू हो रहा है या बढ़ रहा है ये चुकुतू होने का या बढ़ने का पता कैसे चलेगा अगर हिसाब किताब बढ़ रहा है तो वर्तमान जन्म के करमों के हिसाब से कहेंगे या पूर्व जन्म के करमों के हिसाब से कहेंगे अगर वर्तमान जन्म के करमों के हिसाब से कहेंगे तो क्यों कहेंगे पूर्व जन्म के करमों के हिसाब से क्यों नहीं कहेंगे इसलिए कहेंगे कि संगम युग में जो पाप कर्म हम करते हैं किसी के साथ कर्मेंद्रियों से तो उसका पाप कितना गुना चड़ता है सौ गुना चड़ता है अब जब सौ गुना एक दम पाप चड़ गया तो प्रभाव अपना प्रितेक्ष दिखाएगा या नहीं दिखाएगा है प्रितेक्ष प्रभाव दिखाएगा लगाव ज़्याद बढ़ जाएगा या घट जाएगा लगाव बहुत बढ़ जाएगा इसमृती किसकी आएगी जिसके साथ हिसाब किताब बढ़ गया है उसकी स्मृति आएगी ये नहीं आएगी आएगी तो जिसके साथ हिसाब किताब बढ़ता है उसकी स्मृति बढ़ जाती अटेच्मेंट बढ़ जाता है और जिसके साथ हिसाब किताब कब हो जाता है है उसकी स्मृति छूट जाती है यही पहचान है